या सुरेट्स नावल सी दर सेकंड टाइप आफ प्रणाउम एक एक एसा प्रणाउम जिसको हम जब संटेंस में सब्जेक्ट और अब्जेक्ट दोनों एक ही परसन हो तो वहां हम रिफ्लेक्सिव प्रणाउम का इस्तेमाल करते हैं यानि अब प्रणाउम देट रिफ्लेक्ट दा सब्जेक्ट ऐसा कह सकते हैं ऐसा प्रणाउम जो संटेंस में सब्जेक्ट को ही रिफ्लेक्ट करता हो यानि कंडिशन यह है कि इस प्रणाउम में सब्जेक्ट और अब्जेक्ट दोनों एक ही परसन होगा वैसे केस में हम यहा मैंने खुद को चोट लगा अब यहाँ पर आई कौन सा परसन परस्ट परसन माई सेल्फ यह भी फॉस्ट परसन तो चुकि सब्जेक्ट भी वही है और ऑब्जेक्ट में भी हमने फॉस्ट परसन यदि इस्तेमाल करना है तो हम इसको ऐसा नहीं लिख सकते आई हर्ट नी I hurt me यदि लिखा तो यह ग्वालत संटेंस है रीजन कि यहाँ जब सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट एखी परसन होता है तो वी आर यूजिग रिफ्लेक्शिव प्रणावन इंस्टिद आप अन्य अधर प्रणावन राई So this is a very specific pronoun where we are saying that when the subject and object both are of the same portion we are using reflexive pronoun See you have made food yourself तुमने खुद के लिए खाना बना है ठीक है I hurt myself मैंने खुद को छोट लगा ने यहाँ पर यहाँ पर सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट चुकी एखी परसन है इसलिए हमने reflexive pronoun का इस्तेमाल किया है The next one is emphatic pronoun यह pronoun भी बिलकुल reflexive के जैसा ही है There is no difference in wordings इन में भी वही शब्द आते हैं जो आपके reflexive में आते हैं देखें यहाँ भी हमने myself इस्तेमाल किया है यहाँ भी हमने myself इस्तेमाल किया है दोने की वर्ड है लेकिन डिफरेंस है इसके usage में इसके position में Emphatic pronoun है क्या फिर तो a pronoun which is used to create emphasis to the person यह वो pronoun है जो sentence में person जो subject है उसके लिए क्या करता है Emphasis create करता है give precision देखो मैं उसकी बारे में बात कर रहा हूँ वैसे sense में हम Emphatic pronoun का इस्तेमाल करते है ठीक है let's see you yourself know the fact तुम खुद ही सच जानते हो तो यहाँ पर second person you जो subject है उसको जाधा emphasis किया जा रहा है तो हमने कैसे लिखा you comma दिया then I write yourself ठीक है तो you yourself know the fact I myself reached a station मैं खुद ही station पहुँच गया यहाँ पर इस subject को जादा emphasis किया जारा है जादा उस पर precision दिया जारा है जोर दिया जारा है so we are using the same subject the same person as the helping word that helps this word to create precision to create emphasis such word is known as emphatic pronoun तोनो में वर्ट से की है but the position are different and they creates a different meaning in the sentence so these are the two different words I want you to load down these two things and we'll discuss it further झाल झाल झाल